सन 2019 में रेडिट पर एक 70 साल के व्यक्ति द्वारा एक पोस्ट अपलोड की गई। उसके अंदर उसने काफी कुछ लिखा हुआ था और जब लोगों ने उस पोस्ट को एंड तक पढ़ा तो यकीनन उनको विश्वास नहीं हुआ कि ऐसा भी कुछ उसके साथ हो सकता है। जी हाँ, ये चीज़ बहुत लंबे टाइम बाद सामने आई और आज मैं आपको उस पूरी घटना के बारे में बताने वाला हूँ। यकीनन आपको भी विश्वास नहीं होगा कि ऐसा कुछ भी कभी हो सकता है, बट विश्वास मुझे भी नहीं होता क्योंकि जब मैं देखता हूँ लाइक्स का काउंट तो वो बहुत कम होता है। एम कर रहा हूँ तेईस हज़ार लाइक्स का। और इससे पहले कि मैं आगे जाऊँ, आपसे मुझे एक दो बातें करनी है। वो ये कि पिछली दो वीडियोस जो थी उनके नीचे आपको एक नंबर डिस्प्ले हो रहा था। एक्चुअल में वो वीडियोस जो थी उसके अंदर कुछ यूट्यूब को ऐसा लगा जो मैंने बहुत गलत आपको कुछ बता दिया हो और उससे आप लोग काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाएं या फिर खुद को नुकसान पहुंचाने लग जाएं। यूट्यूब को ऐसा लगता है, बट कोई बात नहीं, वो अपनी जगह ठीक है, हम अपनी जगह ठीक है, हम कोई रूल वगैरह नहीं तोड़ते यूट्यूब का। मैं पूरा ध्यान रखता हूँ। उसी चीज़ के लिए उन्होंने नंबर वगैरह दिया था। अगर किसी को कुछ दिक्कत हो या फिर कोई अपने माइंड्स में ऐसे थॉट्स लेकर बैठा हुआ है तो वो उनसे बात कर सकता है। इंडिया में ऐसे बहुत सारी एन जी ओज़ हैं, या फिर आप मुझसे भी बात कर सकते हो आपकी अपनी परेशानी से रिगार्डिंग कि आपको कोई बहुत ज़्यादा बड़ी कोई परेशानी है तो हो सकता है मैं आपकी कुछ हेल्प कर पाऊँ। इसके अलावा जो पिछली दो वीडियोज़ आपने देखी थी वो एक्चुअल में प्री रिकॉर्डेड थी, वो मैंने कोई रिसेंट में रिकॉर्ड नहीं करी थी, वो पहले से ही रिकॉर्डेड थी। मुझे एक्चुअल में थोड़ा सा ब्रेक लेना पड़ा तीन चार पाँच दिनों का। मैं एक्चुअल में गोवा गया था और वहाँ से जैसे ही आया और उसके बाद से पहली रिकॉर्डिंग मैं आप सभी के सामने कर रहा हूँ। सत्तर साल के आर्ट नाम के एक व्यक्ति ने अपने डॉक्टर के कहने पर, जी हाँ, जब उसके डॉक्टर ने बहुत ज़्यादा उसे मजबूर किया कि तुम बताओ तुम्हारे साथ आखिर तीस साल पहले क्या हुआ था, उस डॉक्टर को सिर्फ आज तक यही पता था कि इस व्यक्ति का एक बच्चा उससे खो गया था, वो कहाँ गया था, क्या हुआ था उसके साथ, लेकिन ये सब चीज़ें आर्ट ने अपने डॉक्टर को नहीं बताई थी। लेकिन डॉक्टर उसे बहुत लंबे टाइम से बोलता आ रहा था कि तुम मुझे चीज़ बताओगे नहीं तो मैं तुम्हारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसे कर पाऊंगा। आर्ट एक्चुअल में डिप्रेशन में चल रहा था, वो भी पिछले तीस सालों से। सन नाइनटीन एटी नाइन में उसके साथ कुछ ऐसा हुआ था जो उसकी आने वाली पूरी ज़िंदगी अब बदलने वाला था, और अब जाकर उसने सब कुछ लिखा अपने एक पोस्ट के अंदर, और वो चीज़ क्या लिखी थी उसने, सच में वो बहुत ज़्यादा दिल दहला देने वाली थी। डॉक्टर जैसे ही आर्ट से पूछता कि तुम्हारे उस बच्चे के साथ क्या हुआ था, क्या वो प्रेगनेंसी में ही, तुम्हारी पत्नी की प्रेगनेंसी में ही मर गया था, तब यहाँ आर्ट चुप रहता। तो क्या वो जन्म होने के बाद से मर गया था, तब भी यहाँ आर्ट चुप रहता। डॉक्टर बार बार उस बात को खोदने की कोशिश कर रहा था, लेकिन आर्ट ने अपना मुंह बंद रखा। तब यहाँ डॉक्टर ने कहा कि तुमको अगर ठीक रहना है अपनी ज़िंदगी में, आगे की जो बची कुची ज़िंदगी है उसको ठीक रखना है, तो तुम्हें ये चीज़ बतानी पड़ेगी। और तब यहाँ फाइनली आर्ट ने बोलना शुरू किया। एक्चुअल में नाइनटीन सेवेंटी यानी कि उन्नीस सौ सत्तर में आर्ट की शादी हुई थी लीजा नाम की एक लड़की से, और इसके एक साल बाद ही यानी कि साल एंड होते होते 1970 और 1971 की शुरुआत में ही इन लोगों ने अपनी फैमिली का भी प्लान करना शुरू कर दिया था और यहाँ लीजा फाइनली अब प्रेग्नेंट हो चुकी थी। लीजा जैसे ही प्रेग्नेंट हुई और जाके उसने आर्ट को बताया तो ये दोनों बहुत ज़्यादा खुश हुए। इन्होंने आगे की तैयारियां करनी शुरू कर दी कि जो भी इनको बच्चा होगा वो उसको हर खुशियां देने की कोशिश करेंगे, उसको पूरी केयर देंगे। इनफैक्ट जस्ट वो तैयारियों में लग चुके थे अपने घर के अंदर एक नया मेहमान आने की। 1971 यानी कि 1971 का अंत होते होते इन दोनों को बच्चा पैदा हुआ, एक लड़का पैदा हुआ। और जैसे ही लड़का पैदा हुआ, ये लड़का बहुत ज़्यादा रो रहा था। आमतौर पर सारे बच्चे ही रोते हैं पैदा होते ही। और जब आर्ट और उसकी पत्नी लीजा ने देखा कि उनको एक बेटा पैदा हुआ है, दोनों बहुत ज़्यादा खुश हो गए। जल्दी ही लीजा को हॉस्पिटल से छुट्टी मिल गई और ये दोनों अपने बच्चे को लेकर अपने घर आ गए। लेकिन जैसे ये दोनों लोग अपने बच्चे को लेकर उस हॉस्पिटल से बाहर निकले, अपनी गाड़ी में बैठे, तो गाड़ी में बैठते ही उस बच्चे ने बहुत तेज रोना शुरू कर दिया। अब छोटा बच्चा, एक नवजात सा बच्चा, कुछ ही घंटों पहले वो पैदा हुआ है, तो उसके लिए रोना जायज़ भी था। ये दोनों यानी कि लीजा और आर्ट उसको चुप करवाने में लगे हुए थे। ये दोनों घर पहुंच चुके थे, लेकिन वो बच्चा अभी भी चुप नहीं हुआ। इन दोनों को ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है, बच्चा कुछ देर बाद अपने आप थक हार कर चुप हो जाएगा। वो उसको बार बार कुछ चीज़ें खिलाने पिलाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उनकी सारी चीज़ें फेल हो रही थी, क्योंकि यहाँ इन दोनों का बच्चा रोना चुप ही नहीं कर रहा था। क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे, आने वाले अगले तेरह महीनों तक, जी हाँ तेरह महीनों तक लीजा का वो बच्चा रोता रहा, रोता रहा, रोता रहा। जैसे ही वो अपनी नींद से उठता, उठते ही रोना शुरू करता और जब तक वो सो नहीं जाता अगली बार, तब तक वो रोता ही रहता। कुछ भी खाया वो बाहर निकाल दिया, थोड़ा बहुत अंदर गया, दूध पिलाया वो थोड़ा बहुत बाहर निकाल दिया, थोड़ा बहुत अंदर गया। ऐसे ही उसकी ज़िंदगी कट रही थी और तेरह महीनों तक उसने एक सेकंड भी रोना चुप नहीं किया, सिर्फ सोने के अलावा। जब वो सोता तब वो चुप होता और जैसे ही उठता उसके मुंह से बहुत तेज़ तेज़ रोने की आवाज़ें आने लगती। अब ये चीज़ देखकर लीजा और आर्ट ये दोनों बहुत ज़्यादा परेशान हो गए कि ज़रूर हमारे अंदर ही कोई कमी रही होगी जो हमारा बच्चा इस तरीके से डील कर रहा है। ऑब्वियसली इन दोनों के लिए पहली बार था कि वो किसी बच्चे को हैंडल कर रहे थे, तो उनको पता नहीं था कि आखिर बच्चों को हैंडल कैसे किया जाता है। लेकिन वो अपनी तरफ से पूरी कोशिशें कर रहे थे। आर्ट जाकर डेली मार्केट से कोई ना कोई नया खिलौना लेकर आता, नई नई खाने पीने की बच्चों की चीज़ लेकर आता, लेकिन फिर भी यहाँ उसका बच्चा रोना चुप कर ही नहीं रहा था। तेरह महीने बीत चुके थे और तेरह महीने बाद सडनली एक दिन उसका बच्चा आराम से चुप हो गया। ये चीज़ देखकर वो दोनों बहुत ज़्यादा खुश हुए कि वाह, हमारी केयर के अंदर शायद कोई इंप्रूव हो गया है, हमने समझ लिया है कि आखिर बच्चों को कैसे रखना है, उनको क्या खिलाना पिलाना है, और अब हमारा बच्चा बहुत ज़्यादा खुश रहेगा, हम उसकी चीज़ों को समझेंगे। लेकिन उसकी ज़िंदगी के चौदहवें महीने में भी वो कुछ ज़्यादा खुश नहीं दिखाई दे रहा था। आर्ट और लीजा जैसे ही अपने बच्चे को देखते तो उसके ऊपर एक मन में अजीब सा गुस्सा चढ़ा हुआ था। उसके दिमाग हमेशा ऐसे अपना सिर जो था वो लाइनें बना कर रखता, जैसे हम परेशानी में ऐसे लाइनें बना के रखते हैं अपने दिमाग के ऊपर, वो बिल्कुल ऐसे ही लाइनें बना के रखता, अपने माँ बाप को बहुत ज़्यादा गुस्से में देख रहा था। और जैसे ही उसने चलना सीखा, अब एक साल से ऊपर का बच्चा अगर कोई हो जाता है तो ऑब्वियसली वो चलना फिरना आराम से सीख भी जाता है अगर बच्चा नॉर्मल हो तो। तो यहाँ पर आर्ट और लीजा का बच्चा भी अब चलना सीख चुका था और जैसे ही उसने चलना शुरू किया, इस घर के अंदर अब लिटरली ये घर अब भसड़ बनने वाला था। लेकिन अब इस बच्चे के चलने की शुरुआत से ही ग्लीजा और आर्ट ने यह चीज नोटिस करी कि उनका बच्चा सिर्फ तोड़-फोड़ में विश्वास कर रहा है। बिल्कुल सही सुना आपने, उसके सामने जो भी खिलौना आता, जो भी घर का सामान आता, वो उसको उठाकर किसी भी तरीके से अपना पूरा जोर लगाकर सिर्फ तोड़-फोड़ कर रहा था। अब फिर यहाँ आर्ट और लीजा को लगने लगा कि कोई दिक्कत नहीं है, बच्चा है, उसको वो कुछ क्या ही कहेंगे, उसको वो डांट नहीं सकते थे, उनका अपना बच्चा था, तोड़-फोड़ कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, सामान नया आ जाएगा। लेकिन फिर से यहाँ उनको ऐसा लगने लगा कि शायद उनकी ही गलती है, वो अपने बच्चे को सही तरीके से संभाल नहीं पा रहे हैं। आर्ट और लीजा ने इस चीज को भी टॉलरेट किया, लेकिन जैसे ही ये बच्चा अब दो साल का हुआ, तब यहाँ उसको जो उसको डायपर पहनाया जा रहा था, वो डायपर उसको खोलना आ चुका था। उसने सीख लिया था कि उसकी माँ जब भी उसको डायपर पहनाने के बाद खोलती है तो वो कैसे खोल रही है, और दो साल का ये बच्चा उस डायपर को अपने आप खोलने लगा। लेकिन खोलने से दिक्कत नहीं थी, दिक्कत यहाँ ये थी कि उस डायपर के अंदर जो भी माल था, ऑब्वियसली वो पोटी वगैरह या फिर जो पेशाब वगैरह था, वो सारा उस डायपर के अंदर ही चिपका रहता है। तब यहाँ इस बच्चे ने उस डायपर के अंदर से सारा वो माल निकाल निकाल कर या तो अपने मुंह पर लगा लेता या फिर जा जाकर घर की दीवारों को उस माल से रंग देता, उस माल से भर देता। अब ये चीज़ देखकर आर्ट और लीजा बहुत ज़्यादा परेशान कि उनका बच्चा इस तरीके का बिहेवियर क्यों कर रहा है। उनको भी, भी यही लग रहा था कोई दिक्कत नहीं है, बच्चा है, बच्चे ही तो शरारत करते हैं, लेकिन ये कोई नॉर्मल बच्चा नहीं था। क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे कि पूरे डेढ़ सालों तक आर्ट और लीजा ने अपने बच्चे के इस बिहेवियर को टॉलरेट किया? घर के अंदर हर जगह कोने में डायपर्स वगैरह पड़े रहते, कोने के अंदर वो पॉटी वगैरह के हाथ वगैरह इस तरीके से छपे रहते, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, आर्ट और लीजा ने मैनेज किया। लेकिन डेढ़ साल बाद तो वो और ज़्यादा परेशान हो चुके थे, क्योंकि अब तक उनका बच्चा खुद से पॉटी जाना शुरू कर चुका था, अब उसको डायपर्स वगैरह पहनाने की जरूरत नहीं थी। लेकिन, लेकिन यहाँ दिक्कत यह थी कि उनका बच्चा बाथरूम को छोड़कर, जहां पर उसको पॉटी वगैरह जाना चाहिए, उस जगह को छोड़कर बाकी पूरे घर के अंदर हर जगह हग रहा था। वो घर में कहीं भी जगह मिलती उसको, अच्छी सी साफ सुथरी जगह, वहीं पर बैठकर हग देता और लिटरली उसको बहुत ज्यादा ये कुछ आ रही थी। वो हर आधे पौने घंटे में जा जाकर घर के कोनों में, घर के बेडरूम में, घर के बेड्स के ऊपर, किचन में, लिविंग हॉल में, सोफा के ऊपर, हर जगह बैठ बैठ कर यही कर रहा था। जैसे ही आर्ट और लीजा ने ये चीज देखी, वो और ज्यादा परेशान की ऐसा क्यों उनका बच्चा कर रहा है, आखिर हमारे अंदर क्या कमी रह गई हमारे बच्चे को पालने में, हमें तो समझ नहीं आ रहा। उन्होंने बहुत सारे डॉक्टर्स को लेकर ट्राई किया, अपने बच्चे को दिखाया कि उनका बच्चा ऐसे ऐसे कर रहा है। डॉक्टर्स ने सभी ने कहा कि नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो ये सब कुछ करते हैं। लेकिन फिर भी आर्ट और लीजा को ये चीज़ नॉर्मल नहीं लग रही थी। ऑब्वियसली लगनी भी नहीं चाहिए, कोई बच्चा इतना भी शरारती नहीं होता। आने वाले दो तीन सालों तक तो ऐसा ही चला कि वो घर के हर कोने में, हर बेड के ऊपर, हर जगह ऐसे ही खुले में हग रहा था। लेकिन इसके बाद तो हालात और ज़्यादा बदलते जा रहे थे। जब यहाँ पर वो बच्चा सात या आठ साल का हुआ, तब उसने अपना माल तो हर जगह हगना शुरू ही किया, हर जगह वो हल्का हो रहा था, हर जगह पॉटी वगैरह कर रहा था। लेकिन इसके बाद से उसकी आदतें और ज़्यादा गंदी होती गई। वो सीधा बाथरूम में जाता, बाथरूम की शीट का कवर उठाता, अंदर से जितना भी माल पड़ा रहता, जो भी बाथरूम वगैरह था उस शीट के अंदर पड़ा रहता है, जैसे भी वो अपने हाथों में उसे कुछ ऐसे भरता और बाहर लाकर घर में ऐसे उछाल रहा था। अब ये चीज़ जैसे ही आर्ट और लीजा ने देखी, वो परेशान कि ऐसा बच्चा उनका क्यों कर रहा है, उनको समझ नहीं आ रही। वो बार बार अपने बच्चों को अब डांटने भी लगे थे, उसको समझा रहे थे कि ऐसे नहीं करते, बहुत गंदी बात है, लेकिन उसका बच्चा ये चीज़ समझने को तैयार नहीं था। क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे कि 10 साल का होते होते आर्ट और लीजा के बेटे ने सिर्फ और सिर्फ आर्ट और लीजा के बेडरूम में बने हुए बेड के ऊपर ही अब उसको ही टारगेट बना लिया था। वो सिर्फ और सिर्फ उस बेड के ऊपर ही जाकर पॉटी वगैरह करता खुद से, और जो भी उस बाथरूम के अंदर से माल वगैरह उठाकर लाता वो सिर्फ और सिर्फ उस बेड के ऊपर ही लाकर गिरा रहा था। एक्चुअल में यहाँ उनके बेटे को अपने ही माँ बाप से कुछ खास दुश्मनी बन चुकी थी। जब यहाँ आर्ट और लीजा को लगा कि सिर्फ उनका ही बेडरूम टारगेट किया जा रहा है तो उन्होंने अपने बेडरूम को लॉक करके रखना शुरू कर दिया। लेकिन फिर भी पंद्रह साल का ये लड़का बाज नहीं आ रहा था। वो सिर्फ और सिर्फ अपने माता पिता के ही बेडरूम को टारगेट बना रहा था, क्योंकि वो अंदर तो जा नहीं सकता था, वो लॉक रह रहा था। तब यहाँ उसने कमरे के गेट के बाहर ही वहीं पर हल्का होना शुरू कर दिया, वहीं पर बैठकर वो पॉटी वगैरह कर देता और भी बाथरूम से जाकर जो भी माल लेकर आता वो सारा कुछ उसी गेट के आगे वो फेंक कर अपने कमरे में भाग जाता। अब ये चीज़ देखकर वो और ज़्यादा परेशान। तब यहाँ आर्ट और लीजा ने सोचा कि हम अपने बच्चे को तो समझा नहीं पा रहे हैं, उसको डांट कर भी देख लिया, हल्का फुल्का मार कर भी देख लिया, तो क्यों ना हम अपने घर के सारे खिड़की दरवाजे ही उनके अंदर लॉक्स लगवा दें। और यहाँ पर आप सोच कर देखिए, अपने बच्चे से अपने घर को बचाने के लिए इन दोनों ने मिलकर अपने घर के सारे के सारे लॉक्स बदलवा डाले, और वो भी बहुत ज़्यादा हैवी टाइप के लॉक्स यहाँ लगाए गए थे ताकि एक 16-17 साल का लड़का उन्हें तोड़ ना सके। आर्ट और लीजा ने अपने बच्चे को जब वो 9 साल का था तब से ही उसे स्कूल में भी डलवाने की कोशिश करी, लेकिन सोच कर देखिए एक 9 साल के बच्चे को दो स्कूलों ने सिर्फ और सिर्फ 3 महीने के अंदर ही रिजेक्ट कर दिया। उसको उठाकर वापस घर छोड़कर आए कि हम नहीं इस बच्चे को हैंडल कर सकते, आप अपने बच्चे को अपने पास ही रखिए। जी हाँ, वो जैसे ही स्कूल में जाता अपने जो क्लास फेलो थे, जो क्लासमेट्स थे, उनके ऊपर वो पॉटी वगैरह फेंक रहा था। जैसे ही क्लास शुरू होती वो अपने नीचे हाथ डालकर पॉटी वगैरह करता और हाथ में डालकर वो और बच्चों के ऊपर ऐसे ऐसे उछाल रहा था। ऐसी ऐसी हरकतें अब कौन ही टॉलरेट करेगा, उसके माँ बाप इतने सालों से टॉलरेट करते आ रहे थे, अब कोई अनजान व्यक्ति तो क्यों ही टॉलरेट करेगा। दो स्कूलों से उसको बाहर निकाला जा चुका था, लेकिन एक तीसरा स्कूल जो इस तरीके के स्पेशल डिसेबिलिटीज़ के साथ बच्चों को हैंडल करता है, उस स्कूल में इस बच्चे को एडमिट करवाया गया। लेकिन उस स्कूल वालों ने भी सोचकर देखे आप, वो भी एक सुबह इस बच्चे से परेशान होकर इसको एक अकेली बस के अंदर कैद करके वापस आर्ट और लीजा के घर पर छोड़कर चले गए कि नहीं बाबूजी, आप इस अपनी अमानत को संभालिए, इस संपत्ति को हम नहीं संभाल पाएंगे, ये हमारे बस की बात नहीं है। अब जैसे ही वो वापस स्कूल से अपने घर आया, अब यहाँ पर ये बच्चा और ज़्यादा वायलेंट हो चुका था।
अब वो घर के अंदर अपने किचन से जो चाकू थे, उसकी माँ ने जो भी चाकू वगैरह ला रखे थे, वो चाकू ले लेकर हाथ में घूमता और जो भी लिटरली जो भी उसके सामने आता वो उसके ऊपर वार करना शुरू कर देता। एक 17-18 साल का बच्चा अपने ही माँ बाप के ऊपर वार करने की कोशिश कर रहा था बार बार, लेकिन अब क्योंकि उसके माँ बाप को तो पता था कि ये कुछ ऐसा कर सकता है, तो वो अपने आप को बहुत ज़्यादा डिफेंसिव मोड में रखते, वो अपने आप को हमेशा बचाने की कोशिश करते कि उनका बच्चा कहीं उनको ही चोट ना पहुंचा दे। अब क्योंकि वो किसी आदमी को, किसी व्यक्ति को तो चोट पहुंचा नहीं पा रहा था, तब यहाँ इस बच्चे ने रोड पर जो आवारा कुत्ते और बिल्ली घूमते हैं उनको टारगेट करना शुरू किया। सोच कर देखिए, वो दिन में कई कई कुत्तों को पकड़ पकड़ कर उनकी आंखों में, लिटरली स्पेशली आंखों में वो उनके चाकू मार मार कर उनकी आंखें बाहर निकालता और ऐसे ही बेचारे कुत्तों को अंधा करके छोड़ रहा था। जब ये चीज़ आर्ट और लीजा को पता लगी तो यहाँ पर वो समझ चुके थे कि नहीं, अब ये चीज़ बहुत ज़्यादा बाहर होती जा रही है, उनके कंट्रोल से बाहर होती जा रही है, अब उसको कुछ करना पड़ेगा। उन्होंने करने के नाम पर भी लिटरली कुछ नहीं किया। उन्होंने जस्ट वो जो चाकू थे उन चाकुओं को ड्रॉर के अंदर रखकर ड्रॉर को ही लॉक लगाना शुरू कर दिया। अब एक चीज़ उस बच्चे को यहाँ अपने घर से नहीं मिलेगी तो ऑब्वियसली वो कहीं बाहर से इस चीज़ का जुगाड़ करेगा, क्योंकि उसको तो इस चीज़ की आदत लग चुकी है। और यहाँ जुगाड़ के नाम पर वो पड़ोसियों के घर से चाकुओं को चोरी करके आने लगा। लिटरली समझ नहीं आ रहा था कि आखिर इस बच्चे के साथ क्या हो रहा है। एक बच्चे को जहां आर्ट और लीजा बहुत ज़्यादा प्यार कर रहे थे, कुछ सालों पहले तक वो सोच रहे थे कि आने वाले टाइम में हालात बदल जाएंगे और उनका बच्चा संभल जाएगा, लेकिन सोच कर देखिए अब 17-18 साल की उम्र होते होते वो अपने बच्चे को अपने से दूर रख रहे थे, लेकिन वो उसे बाहर भी नहीं भेज सकते थे, क्योंकि अगर उसको बाहर निकाला घर से तो वो बाहर वालों के ऊपर अटैक करेगा, उनको कुछ हानि पहुंचाएगा और बाहर वालों को तो पता भी नहीं है कि इस बच्चे से कैसे हैंडल करना है। तो यहाँ पर सोच कर देखिए, आर्ट और लीजा ने अपने कमरे को प्रॉपरली हर तरीके से सील करवा कर रखा ताकि उनका बच्चा घर के अंदर होते हुए उनके कमरे में आकर उनके ऊपर ही अटैक ना कर दे। 1988 में जब यहाँ ये बच्चा यानी कि आर्ट और लीजा का लड़का तकरीबन 16 साल का हो चुका था, तब यहाँ आर्ट और लीजा को एक और खुशखबरी मिली कि लीजा फिर से एक बार प्रेग्नेंट हो चुकी है। लेकिन ये खुशखबरी जल्दी ही उनके लिए एक बहुत बुरा सपना बन गई जब वो अपने बेटे को देख रहे थे। जी हाँ, जैसे ही वो अपने बेटे को देखते तो उनको लगता कि ऐसा ही एक और चटपटा पैदा हो गया तो वो अपने आप को कैसे संभालेंगे, वो तो लिटरली मारे जाएंगे, एक ही काबू नहीं आ रहा है, दूसरा कहां काबू आएगा। लेकिन फिर भी उन लोगों ने सोचा कि नहीं, हम इस चीज़ को अबॉर्ट नहीं करेंगे, हम यहाँ इस प्रेगनेंसी को रोकेंगे नहीं, देखते हैं क्या होता है, क्या पता हमारी ज़िंदगी आने वाली बदल जाए, क्या पता हमें कोई एक नॉर्मल बच्चा मिल जाए। और फाइनली टाइम बीतता गया, 1988 का एंड होते होते उनके घर एक छोटी सी प्यारी सी बच्ची पैदा हुई। और जैसे ही ये बच्ची उस हॉस्पिटल में डिलीवर हुई, आर्ट और लीजा के हाथ में आई, तो वो बच्ची बिल्कुल नॉर्मल थी, उसने कोई रोना धोना नहीं किया यहाँ पर, वो चुपचाप अपने घर आ गई और घर पर भी आराम से रहने लगी। अब ये चीज़ देखकर आर्ट और लीजा बहुत ज़्यादा खुश कि हाँ, हमने तो उस अपने बेटे की भी केयर बिल्कुल इसी बच्ची की तरह करी है, ये बच्ची कितनी नॉर्मल है, ये कितनी शांत रहती है, जो इसको खिलाओ खा लेती है, आराम से चुप रहती है, ज़्यादा कोई शरारतें वगैरह नहीं करती। लेकिन उनका बेटा जब इस बच्ची की उम्र में था तब वो कितना ज़्यादा रोता था, तब वो कितना ज़्यादा इधर उधर वो पोटी वगैरह का काम कर रहा था, लेकिन ये बच्ची बिल्कुल नॉर्मल है। तब यहाँ पर उन दोनों को ये पता लग गया कि उन दोनों की केयर जो थी वो एकदम ओके थी, दिक्कत इस बेटे के अंदर ही है। तब यहाँ उन्होंने सोच लिया कि कोई दिक्कत नहीं है, हम जस्ट इस बच्ची की केयर करेंगे अब से, और जैसे ही उनका बेटा अठारह साल का होगा हम उसे लात मारकर अपने घर से बाहर निकाल देंगे, क्योंकि आपको पता ही होगा कि विदेशों में रूल होता है अठारह साल के बाद से बच्चे अपने आप अपने घर को छोड़कर बाहर निकल जाते हैं, उनको अपने माँ बाप की कोई केयर नहीं होती। बहुत ही बकवास सा रूल लगता है मुझे तो ये, माँ बाप से दूर कोई कैसे रह सकता है मुझे तो समझ नहीं आता। खैर यहाँ पर आर्ट और लीजा अठारह साल का होने की वेट कर रहे थे और इसी बीच उनके साथ कुछ बहुत बहुत ज़्यादा भयंकर हो गया। जी हाँ, जैसे ही इन दोनों के माइंड में थॉट आ चुका था कि अठारह साल बाद वो अपने बेटे को घर से बाहर निकाल देंगे, तब यहाँ ये दोनों डिफेंसिव मोड में आ चुके थे। पहले जहाँ वो अपने बेटे की सारी गलतियाँ झेल रहे थे, वो कुछ भी करता उसको टॉलरेट करते, वो उनके ऊपर हाथ वगैरह उठा देता, उस चीज़ को भी टॉलरेट करते, लेकिन अब यहाँ आर्ट और लीजा ने अपने बेटे के आगे बोलना शुरू कर दिया था कि अगर तुमने कुछ भी किया तो तुमको लात मारकर घर से बाहर निकाल देंगे। अब वो तो अपने उस आदत से मजबूर था, वो कुछ भी करता तो यहाँ आर्ट और लीजा उसे घर से धक्के मारकर बाहर निकाल देते, लेकिन यहाँ वो भी पक्का ढीठ था। कुछ देर तक बाहर रहने के बाद, कुछ दिनों तक बाहर रहने के बाद वो अपना वापस मुंह उठाकर घर के अंदर आता और वापस वही सब कुछ शुरू हो रहा था। 1989 यानी कि उन्नीस सौ नवासी का टाइम आ चुका था। अब तक यहाँ उनका बेटा तकरीबन लगभग अठारह साल का हो ही चुका था और उनकी बेटी एक साल की हो चुकी थी, जो कि ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा नॉर्मल बच्ची थी, एक हैप्पी चाइल्ड जिसको हम कह सकते हैं। और अब उन्नीस सौ नवासी की बारिशों के दिन चल रहे थे और ऐसे ही एक दिन कुछ बहुत बहुत ज़्यादा भयंकर काम हुआ। सुबह सुबह ही आर्ट और लीजा की अपने बेटे के साथ बहुत तगड़ी लड़ाई हुई थी और उन्होंने धक्के मारकर अपने बेटे को घर से बाहर निकाल दिया था, क्योंकि एक्चुअल में वो अपनी ही छोटी बहन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा था। वो बार बार उसको अपनी गोदी में उठाता और ज़ोर ज़ोर से उसको ऊपर नीचे उछाल रहा था। अब इस चीज़ से परेशान होकर दोनों माँ बाप ने अपने बेटे को घर से बाहर निकाला और वापस लॉक वगैरह लगाकर अपने घर के अंदर आ चुके थे। अब देखा कि उन्होंने जैसे उनकी बच्ची रो रही है तो उन्होंने अपने इस घर में जो उसका बच्ची का कमरा था, एक्चुअल में पहले आप समझ लीजिए ये सिंगल स्टोरी बंगलो था इनका, जो आप अपनी अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, यही एक्चुअल में घर था। तो इस घर के अंदर घुसते ही लेफ्ट साइड में जो पहला कमरा था वही इस बच्ची का कमरा बनाया हुआ था। इसी के अंदर उसका पालना वगैरह जो झूला था वो लगा हुआ था। तो जैसे ही इन दोनों ने अपने बेटे को घर से लात मारकर बाहर निकाला, अंदर से घर का मेन डोर बंद किया, अपनी बच्ची को वापस लेकर आए और उसके कमरे में जाकर पालने के अंदर सुला दिया। बच्ची के कमरे का गेट बंद किया और वापस अपने कमरे के अंदर जाकर आर्ट और लीजा अब सो चुके थे। लेकिन कुछ ही देर बाद उनको बहुत ही भयंकर चिल्लाहट सुनाई दी और ये चिल्लाहट किसी और की नहीं बल्कि उनकी ही बच्ची की थी। जी हाँ, उनकी बच्ची अपना पूरा जोर लगाकर रो रही थी, वो बहुत जोर से चिल्ला रही थी। जैसे ये चीज़ आर्ट और लीजा ने सुनी, वो तुरंत अपने कमरे से उठे, उन्होंने चाबी लगाकर अपने कमरे का दरवाजा खोला, बाहर की तरफ आए अपने जो बच्ची का कमरा था वो अभी भी लॉक था, चाबी लगाकर उस बच्ची का कमरा भी खोला और जैसे अंदर गए उन्होंने देखा कि वो इस बच्ची के कमरे वाली खिड़की को लॉक करना भूल चुके थे और असल में इसी खिड़की का यूज करते हुए उनका बेटा इस कमरे के अंदर आया। उसके हाथ में एक चाकू था और वो चाकू किसी और के ऊपर नहीं बल्कि उसने अपनी ही छोटी बहन के पेट के ऊपर रखा हुआ था, उसको अंदर घुसाया हुआ था। लिटरली सोच कर देखिए, वो तकरीबन आधा इंच उस छोटी सी एक साल की मासूम बच्ची के पेट में घुस चुका था और उसी के दर्द से वो बच्ची इतना जोर लगाकर रो रही थी। अब जैसे ही ये चीज़ माँ बाप ने देखी, वो अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाए। एक्चुअल में यहाँ लीजा यानी कि आर्ट की पत्नी और इन दोनों बच्चों की माँ, वो एक्चुअल में स्टेट बॉक्सर रह चुकी थी और जैसे ही उसने ये चीज़ देखी कि उसकी बच्ची के साथ उनका बेटा ये सब कुछ कर रहा है, उसका ही भाई ये सब कुछ कर रहा है, वो अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाई। वो तुरंत तेजी से आगे की तरफ बढ़ी और उसने सीधा धक्का दे दिया अपने ही बेटे को जिसके हाथ में वो चाकू था। और जैसे वो धक्का लगा, वो उनका बेटा सीधा पीछे जाकर दीवार में लगा और यहाँ आर्ट ने उसे रोका भी नहीं। क्यों? क्योंकि वो ये चीज़ पहले से ही डिसाइड कर चुके थे। जैसे ही लीजा अपने बेटे के साथ लड़ रही थी, आर्ट तुरंत अपनी बच्ची के पास भागा। उसने उस पालने के अंदर से अपनी बच्ची को उठाया। उसके पेट से काफ़ी ज़्यादा खून निकल रहा था, लेकिन भगवान की दया से वो अभी तक जिंदा थी, उसको ज़्यादा कुछ चोटें नहीं आई थी, हल्के फुल्के स्क्रैचेस थे और एक गहरा घाव भी था, लेकिन वो फिर भी जिंदा थी। अपनी बच्ची को संभालने के बाद आर्ट ने अपनी बीवी की तरफ देखा, जो कि ऑब्वियसली वो अपने बेटे से लड़ रही थी, और उसका ध्यान जब अपने बेटे की तरफ गया तो उसके चेहरे के ऊपर कोई भी इमोशन नहीं थे, वो कुछ भी बोल नहीं पा रहा था। और यहाँ पर आर्ट ने अपनी बीवी को रोका भी नहीं। उसकी बीवी यानी कि लीजा अपने ही बेटे को जोर जोर से मुक्के मार रही थी, उसके मुंह से खून निकले जा रहा था, लेकिन फिर भी उसका बेटे ने यहाँ पर कोई भी रिएक्शन नहीं किया, वो जस्ट पिटता ही जा रहा था, पिटता ही जा रहा था। इसी बीच मौके का फायदा उठाकर आर्ट अपने उस कमरे से बाहर निकला, अपनी बच्ची को दूसरे कमरे में यानी कि अपने खुद के बेडरूम में लेकर गया, वहां पर लेटाया और पीछे से अब उसको आवाजें आई जा रही थी, आए जा रही थी। उसकी बीवी यहाँ पर जोर जोर से अपने ही बेटे को मार रही थी, कभी लात से कभी घूसों से, क्योंकि यहाँ पर वो स्टेट लेवल की बॉक्सर रह चुकी थी, उसको पता था कि इस तरीके की फाइट्स को कैसे हैंडल करते हैं। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ था जब आर्ट और लीजा ने अपने बेटे के साथ ऐसा कुछ किया हो, लेकिन अब उसने वो लाइन क्रॉस कर दी थी। आर्ट को अभी भी ऐसा लग रहा था कि उसको जाकर अपनी बीवी को रोकना चाहिए, लेकिन फिर भी उसने ऐसा कुछ नहीं किया, जिसका गिल्ट उसे बाद में हमेशा रहा कि वो उस टाइम पर अगर रोक लेता तो वो डिप्रेशन में कभी नहीं जाता, जो कि तीस साल तक उसके साथ रहा। आर्ट ने अपने कमरे के अंदर ले जाते ही अपने बच्चे की बैंडेज वगैरह लगाने शुरू किए, जहां जहां उसको कट्स लगे हुए थे, जहां जहां उसको स्क्रैचेस आए हुए थे, और उस गहरे घाव के ऊपर भी दवाई लगाकर उसने फर्स्ट एड वगैरह दे दी। और इतने टाइम के अंदर भी उसको आवाजें आ रही थी उस कमरे से जहां उसकी बीवी अपने ही बेटे को लगभग लगभग उसकी मौत तक मारने वाली थी। अपनी बच्ची को चुप करवाने के बाद आर्ट ने उसे वापस गोदी में लिया और उसको अब हिला हिला कर सुलाने की कोशिश करने लगा। पीछे से आवाज़ें अभी भी आई जा रही थी, लेकिन अब उसका बेटा चिल्ला नहीं रहा था। पहले वो दर्द से चिल्ला रहा था, लेकिन अब उसने दर्द से चिल्लाना भी बंद कर दिया था। बट अभी भी लीजा उसके ऊपर टूट कर पड़ी हुई थी। वो उसको कभी लात, कभी घूसा, कभी मुंह पर कुछ भी मार रही थी, जो भी उसके हाथ में फंस रहा था। उसके मुंह से लिटरली खून की धाराएं बह रही थी, लेकिन उसकी माँ फिर भी नहीं रुकी। आर्ट को पता था कि अगर वो जाकर अभी उसने नहीं छुड़वाया, उसकी माँ को नहीं रोका, तो लिटरली यहाँ उनका बेटा मर जाएगा। और यही तो आर्ट उस टाइम पर चाह रहा था, क्योंकि उसके बेटे ने यहाँ लाइन क्रॉस कर दी थी। जब तक उसकी बेटी सो नहीं गई, आर्ट ने यहाँ पर आवाज़ें सुनी कि उसकी पत्नी उसके ही बेटे को बहुत बुरे तरीके से मार रही है। अपनी बेटी को सुलाने के बाद आराम से उसने वापस बेड के ऊपर रखा और तब वो बाहर की तरफ गया। लेकिन वो बाहर निकलकर उस कमरे में नहीं गया जहां पर ये सब कुछ चल रहा था। वो बाहर निकलकर डाइनिंग टेबल के ऊपर बैठ गया और वहां पर वेट करने लगा कि कब उसकी बीवी वापस वहां से आएगी। कुछ देर वेट करने के बाद उसकी बीवी फाइनली वहां पर शांत हुई। वो बाहर निकली कमरे से, वो पूरे ऊपर से लेकर नीचे तक खून में लदी हुई थी। उसके दोनों हाथ इतने सूज चुके थे, उसने इतनी जोर जोर से अपने बेटे को मारा कि उसके हाथ मार मार कर सूज चुके थे। काफ़ी सारा ब्लड उसके ऊपर, शरीर के ऊपर लगा हुआ था। और जैसे ही उसकी बीवी ने आर्ट को सामने बैठे हुए देखा, वो उसके सामने आई, आकर खुद भी डाइनिंग टेबल के ऊपर बैठ गई और आर्ट ने फाइनली अपनी बीवी से पूछा कि लीज़ा, क्या वो मर चुका है? लीज़ा ने कहा, शायद हाँ। पलटकर आर्ट ने कहा कि शायद हाँ, मुझे भी यही लगता है कि वो मर चुका है। कुछ देर तक बातें करने के बाद लीज़ा वहाँ से उठी, वो नहाने के लिए चली गई। तब यहाँ आर्ट भी उठा, वो अपने उसी बच्चे वाले कमरे में गया जहाँ पर ये सारा कांड हुआ था। दरवाज़ा खोलकर उसने देखा कि उसका ही बेटा कोने में बदहवास हालातों में पड़ा हुआ है, पूरा ऊपर से लेकर नीचे तक खून में लदा हुआ है। वो अपने बेटे के पास गया, लेकिन वो अभी भी जिंदा था। जी हाँ, उसके बेटे की हार्ट बीट जैसे ही आर्ट ने चेक करी, वो अभी भी जिंदा था। उसके मुंह से उल्टियाँ निकल रही थी, काफ़ी सारा खून भी बाहर निकल चुका था, उसकी काफ़ी सारी हड्डियाँ भी टूटी हुई थी, उसने पैंट में ही पॉटी वगैरह भी कर दी थी, लेकिन फिर भी वो अभी तक जिंदा था। और यहाँ पर आर्ट को लगा कि ये अभी भी जिंदा है, मतलब कुछ और भी यहाँ दिक्कत हो सकती है। अपने बेटे को देखने के बाद आर्ट यहाँ पर कंफ्यूजन में आ चुका था कि वो एक्चुअल में इस टाइम पर वो पुलिस को कॉल करे या फिर वो एम्बुलेंस को कॉल करे। इस कंफ्यूजन में वो उस कमरे से बाहर निकला। बाहर आकर वो बाथरूम के बाहर खड़ा हो गया जहाँ पर अंदर बीवी उसकी नहा रही थी। वो नहा कर बाहर आई, वो अपनी बीवी से पूछने लगा कि एक्चुअल में हमें अब क्या करना चाहिए, हमें पुलिस को बुलाना चाहिए या फिर एम्बुलेंस को कॉल करना चाहिए, क्या करें। यहाँ उसकी बीवी ने कहा, हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, उसको वो जैसा है वैसा ही पड़ा रहने दो। तब यहाँ इन दोनों ने प्लान बनाया कि अगर वो जिंदा है तो उठकर कुछ भी कर सकता है। इसी से बचने के लिए उन्होंने अपनी बच्ची को उठाया और वो अपने घर की बेसमेंट में, जहां उन्होंने एक अलग से अपार्टमेंट सा बना रखा था, उसके अंदर वहाँ किचन भी था, वहाँ बेडरूम भी था, अलग से वहाँ प्रॉपर एक रहने का छोटा सा एक सूट बना रखा था उन्होंने। और वो उसी बेसमेंट में गए। ऊपर उनका वो पूरा सारा जो लिविंग एरिया था, ऊपर जो पूरा फ्लोर जो था उनका बेडरूम था, वहाँ उस बच्ची का कमरा भी था जहाँ पर वो सारा कांड हुआ, उस सब के नीचे उन्होंने अब अपना घर बसा लिया था। ऊपर से उन्होंने बेसमेंट को लॉक कर लिया, खाने पीने की आइटम्स जो थी वो काफ़ी सारे दिनों के अंदर ही रख ली उन्होंने। एक्चुअल में यहाँ इनका प्लान ये था कि वो अपने बेटे को ऊपर वाले फ्लोर में अकेला छोड़ देंगे। ऊपर खाना पानी भी है, अगर उसको रहना होगा तो वो ऊपर रह लेगा, अगर उसको कुछ भी करना होगा, जो भी तोड़ फोड़ करनी होगी वो ऊपर ही कर लेगा, हम यहाँ पर उसकी लाइफ के अंदर दखल अंदाजी नहीं करेंगे। क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे कि आने वाले दो हफ्तों तक यहाँ ऊपर बिल्कुल शांति थी, लेकिन दो हफ्तों बाद अचानक से ही ऊपर से बहुत भयंकर आवाज़ें आने लगी। जी हाँ, उनका बेटा अभी भी मरा नहीं था, वो वापस खड़ा हो चुका था। उसने पता नहीं कैसे अपने आप को सरवाइव करके रखा, उसको पानी वानी ऊपर मिल चुका था और दो हफ्तों बाद उसके अंदर वापस इतनी हिम्मत आ चुकी थी कि उसने घर का सारा सामान तोड़-फोड़ करना शुरू कर दिया। लिटरली ऊपर से इतनी भयंकर आवाज़ें आती, नीचे उसका पूरा परिवार सुन रहा था, आर्ट और लीजा सुन रहे थे कि ऊपर अब वापस तूफान आ रहा है, यानी कि उनका बेटा अब ऊपर कहर मचा रहा है। तकरीबन तीन हफ्तों का टाइम बीत चुका था। अब ऊपर से फाइनली आवाज़ें आनी बंद हो चुकी थी। यही चीज़ यहाँ नीचे आर्ट और लीजा को पता थी कि एक टाइम ऐसा आएगा जब ऊपर से कोई आवाज़ नहीं आएगी। क्यों? उनको पता था कि उनका बेटा कभी ना कभी तो बाहर जाएगा ही, क्योंकि ऊपर लिमिटेड ही खाना था, लिमिटेड ही पानी था। और जैसे ही तीन हफ्तों के बाद उन्होंने दो तीन दिनों का और नीचे रहते हुए वेट किया कि ऊपर से जब आवाज़ आनी बंद हो जाएगी तब वो ऊपर जाकर देखेंगे कि आखिर ऊपर क्या चल रहा है। और जब फाइनली आर्ट पहले बाहर निकला उस बेसमेंट से और फिर लीज़ा बाहर निकली, बच्ची को अभी भी उन्होंने नीचे ही लॉक करके रखा हुआ था। और जब वो ऊपर जाकर उन्होंने अपने घर को देखा तो वो लिटरली पूरा एक मैस बन चुका था। इतनी गंदी अंदर भसड़ मची हुई थी, सारा सामान इधर उधर उल्टा पुल्टा हो चुका था, हर जगह खून ही खून था, दीवारों के अंदर छेद हो रखे थे, मुक्के मार मार कर दीवारें तोड़ दी गई थी। लेकिन अब उनका बेटा उनको कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। उन्होंने इंतज़ार किया, उनको लग रहा था कि कभी भी उनका बेटा वापस आकर उनके ऊपर हमला कर सकता है, लेकिन तीन साल बीत चुके थे। जी हाँ, अभी तक उनको इंतज़ार ही था कि क्या पता कब उनका बेटा सामने से आ जाए और उनके ऊपर हमला कर दे, लेकिन वो आया ही नहीं। दिन बीतते गए, साल बीतते गए और 2019 का टाइम आ चुका था। फाइनली यहाँ आर्ट ने वो रेडिट पोस्ट लिखी और उस पोस्ट में उसने बताया कि 1989 के अंदर ही उसने अपने बेटे को अंतिम बार देखा था। हो सकता है वो अपने उस घर से बाहर निकलकर कहीं और चला गया हो। उसने अपने बेटे के साथ होने वाली दो कंडीशंस बताई कि आखिर उसके साथ अब क्या हुआ होगा। या तो हो सकता है कि वो जैसे ही घर से बाहर निकला तब वो 18 साल से ऊपर का था और उसने कहीं और जाकर अपनी ज़िंदगी बसा ली हो। शायद हो सकता है वो अपनी उस बीमारी से ओवरकम कर चुका हो, अब वो ठीक हो चुका हो और कहीं रहता हो, लेकिन हमें नहीं पता कहाँ रहता है। या फिर ये हो सकता है कि अपनी इसी लक्षणों की वजह से, अपने इसी कारनामों की वजह से उसने बाहर के लोगों के ऊपर जाकर ये सब कुछ कह डाया हो, उनके साथ मारपीटाई करनी चाहिए हो। अब बाहर की दुनिया तो ये चीज़ टॉलरेट नहीं करेगी। तो यहाँ पर आर्ट ने कहा कि हो सकता है कि जो काम हम लोग करना चाह रहे थे, अपने ही बेटे को मारना चाह रहे थे, हो सकता है किसी और ने ही ये काम कर दिया हो उससे परेशान होकर। अगर किया है तो कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा काम किया, ऐसा आर्ट ने अपनी इस पोस्ट के अंदर लिखा। उसने कहा कि 1989 के बाद से उसने अपने बेटे को आज तक कभी नहीं देखा और वो देखना भी नहीं चाहते। सोच कर देखिए आप, एक बहुत ही ग्रूसम story यहाँ पर देखने को मिली। आपको क्या लगता है आगे यहाँ पर उस बेटे के साथ, उस लड़के के साथ क्या हुआ होगा? थ्योरीज आप अपने मुझे जो ओपिनियंस है वो मेरे Instagram के ऊपर आकर मुझे बताइए। ये मेरी Instagram आईडी है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो प्लीज़ आप मुझे वहाँ फॉलो ज़रूर कर लें। वहाँ पर मैं ऐसी स्टोरीज़ को छोटे फॉर्मेट में यानी कि रील्स में बताता हूँ। आपके हाथ से फॉलो बटन जरूर क्लिक हो जाना चाहिए। खैर आज के लिए बस इतना ही। पिछली वीडियो का शाउट आउट रॉकर साड़ा को and comment pick me to get a shout out in next video. मिलते हैं अगली वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।